Hello students, I hope you are completely safe. देखिए स्टूडेंट, जैसे कि आपको मालूम है, मैंने आपको ये टॉपिक करा दिया है पार्ट्स ऑफ स्पीच। एक बार मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होता है। शब्द भेद होता है कि जो भी वर्ड आगे हम यूज करेंगे उनके नाम हमें पता होने चाहिए। नाम पता होंगे तभी हम उनको सेंटेंस में प्रॉपरली यूज कर पाएंगे। हाँ, ये जो होते हैं ये एट टाइप्स के होते हैं: noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, interjection. इनके सब के बारे में मैंने आपको बताया था। तो चलते हैं अब आगे की तरफ। जो आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच में पहला टॉपिक है, पहला पार्ट है, वो क्या है? The noun. देखिए नाउन क्या होता है आज मैं आपको वो पढ़ाऊंगी। बहुत लंबा चैप्टर है लेकिन हम इसे दो वीडियो में ख़त्म कर देंगे। I think तीन वीडियो में, तीन वीडियो में आपका नाउन ख़त्म हो जाएगा। आज मैं नाउन का आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन देती हूँ। देखिए नाउन क्या होता है। नेमिंग वर्ड्स आर नाउन, कि जो भी नेमिंग वर्ड्स होते हैं उनको हम नाउन कहते हैं। नेमिंग वर्ड्स क्या होते हैं? देखिए बच्चों, दुनिया में कोई एक ऐसी चीज़ नहीं होगी जिसका कोई नाम न हो। ये बात मैंने आपको पहली वीडियो में भी क्लियर की थी कि दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं होती है जिसका नाम ना हो। देखिए अब आपको यहाँ जो ये दिख रहे हैं इनका भी नाम है, वर्ड्स है ये, है ना। अगर हम इनको अलग कर दें तो उनका भी नाम है, वे लेटर्स होते हैं। अब जो मैंने यहाँ पर ड्रॉ की करी है इनका भी नाम है, ये क्या है? लाइंस है। ऐसे ही सब कुछ, सब कुछ ए टू जेड दुनिया में जो कुछ भी है हर चीज़ का नाम है, हर एक इंसान का नाम है, हर एक प्राणी का नाम है, हर वस्तु का नाम है। जो आप देख रहे हैं, जो इस दुनिया में है, जो इस धरती के ऊपर है, हर चीज़ का नाम है, चाहे वो इंसान की बनाई हुई हो भगवान की। तो उसे ही हम क्या कहते हैं, उनके नाम वाले शब्दों को ही, क्योंकि हम शब्दों के रूप पढ़ रहे हैं, उन शब्दों को ही जो नाम का काम करते हैं उनको ही हम नाउन कहते हैं। I think आपको समझ आ गया होगा कि नाउन भी क्या होते हैं, वर्ड होते हैं। किसी वर्ड को नाम हम नाउन दे देते हैं, किसी को प्रोनाउन, किसी को एडजेक्टिव, किसी को वर्ब, किसी को एडवर्ब, किसी को प्रेपोजिशन, किसी को कंजक्शन, ऐसे हम उनको नाम दे देते हैं वर्ड्स को। तो आज हम पहला वर्ड पढ़ रहे हैं नाउन, कि नाउन क्या होते हैं, है ना। अब आप देखिए नाउन के काइंड्स या टाइप। देखिए बच्चों, मैंने एक दिन आपको बहुत अच्छे से बताया था, तीन वर्ड होते हैं, पार्ट्स, और दो आपके सामने लिखे हुए हैं काइंड्स एंड टाइप्स। इनमें डिफरेंस होता है थोड़ा सा। क्या डिफरेंस होता है इनके बीच में? आ, जो पार्ट होता है बच्चों वो इन दोनों से अलग होता है। पार्ट अलग होता है, ये दोनों अलग होते हैं। इसका भी मैंने आपको एग्जाम्पल देके क्लास में समझाया था कि मान लीजिए मैंने आपके सामने पूरा एक कपड़ा रख दिया, बहुत लंबा कपड़ा है, और आप कहने लगे कि मुझे इसमें से इतना दे दीजिए, इतना कपड़ा मुझे दे दीजिए। तो ये क्या हुआ, ये कपड़े का पार्ट करना हुआ। कपड़ा एक ही है सारा, बस उसका कोई हिस्सा हमने ले लिया, तो वो होता है किसी चीज़ का पार्ट। समझ आया आपको? अब आगे देखिए काइंड्स और टाइप क्या होते हैं।
अब आपके सामने एक कपड़ा ये रखा है, एक ये रखा है, एक ये रखा है। ये कॉटन का कपड़ा है, ये सिल्क का कपड़ा है और ये वूलन कपड़ा है, है ना। तो आप कहने लगे कि मुझे तो कॉटन वाला दे दो या कॉटन वाले में से दे दो। तो ये जो अलग-अलग तरह के कपड़े रखे, ये है इनकी टाइप्स या काइंड्स, जिनको हम वैरायटी भी कह सकते हैं। तो टाइप्स में, काइंड्स में और पार्ट में ये अंतर है। टाइप्स और काइंड्स तो एक ही होता है बच्चों, ठीक है, और जो पार्ट होता है वो इनसे डिफरेंट होता है। पार्ट क्या होता है, वो एक ही चीज़ का हिस्सा होता है, उसी में से निकलने वाला, मतलब ये भी, ये भी, ये भी सब एक होंगे, लेकिन पार्ट्स और टाइप क्या होंगे, वे अलग-अलग होंगे, अलग-अलग तरह के होंगे, बिल्कुल अलग तरह का कपड़ा, बिल्कुल अलग तरह की वस्तु, बिल्कुल अलग तरह के नाउन। यहाँ पर बात हो रही है सब नाउन अलग। अब देखिए दुनिया में इतने नाम जब हो गए, इतने वर्ड्स हो गए नाम वाले, तो उनमें कन्फ्यूजन होने लगा। तो क्या कर दिया गया, उनके लिए पांच बॉक्स तैयार कर दिए गए। उन पांच बॉक्स के अंदर क्या किया, उन सारे नाम को दुनिया के फिट कर दिया गया कि भाई इन नामों को इनके अंदर फिट कर दो। जो हम यहाँ पर अब नाउन पढ़ेंगे वे हम पढ़ेंगे उनकी क्रिएशन के आधार पर, रचना के आधार पर, है ना। और आगे जो आप नाउन पढ़ेंगे, नाउन एक टाइप से और होते हैं, वे होते हैं उनके यूज के आधार पर। तो मैं आपको पहले क्रिएशन के आधार पर नाउन बता देती हूँ। फाइव होते हैं जो आपको अच्छे से मालूम भी होंगे, क्योंकि मैंने आपको क्लास में थोड़ा इनके बारे में इंट्रोड्यूस किया था। अच्छा, सबसे पहले देखिए जो पहला टाइप है नाउन का, वो क्या होता है, वो होते हैं प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन क्या होते हैं बच्चों, जो हर किसी का अपना एक प्रॉपर नाम होता है, सबका अपना एक प्रॉपर नाम होता है, हर इंसान का, हर वस्तु का, हर चीज़ का अपना एक प्रॉपर नाम होता है। एक तो होता है उसका कॉमन नाम, जो हम उसके जैसे सभी को कह सकते हैं कि भाई भाई हम सभी भाइयों को कह सकते हैं, लड़का भी सभी लड़कों को कह सकते हैं, लेकिन हम हर भाई को रा, राजा नहीं कह सकते, हर लड़के को मोहन नहीं कह सकते। भाई जिसका नाम मोहन होगा उसे तो मोहन कहेंगे, जिसको विशेष रूप से मोहन नाम रखा गया होगा उन्हें तो मोहन कहेंगे हम। तो ये जो विशेष नाम होते हैं जिनको अलग दिखाने के लिए रखा जाता है कि भाई और लड़कों से अलग दिख सके, तो इसको एक नाम और दे दो, वरना लड़का कहने पर तो सारे लड़के भाग आएंगे। हमें अगर मोहन इस लड़के को बुलाना हो, ये जो स्पेशल लड़का है, अगर हमें इसे बुलाना हो तो हम इसे कैसे बुलाएंगे? तो क्या करते हैं, इसका एक अलग से भी नाम रख देते हैं, इसका एक नाम राजा रख देते हैं। तो जब हम राजा आवाज़ लगाएंगे तो ये ही आएगा, ये सारे लड़के भाग के नहीं आएंगे। तो जब ऐसी सुविधा के लिए विशेष नाम दिए गए तो उन्हें हमने बोला प्रॉपर नाउन, जो हर इंसान का, हर स्थान का, हर वस्तु का, सबका अपना होता है। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, लड़की सब होती है लेकिन राधा हर कोई नहीं होती, शहर सब होते हैं लेकिन मेरठ सब शहर नहीं होते। पोएम तो सब होती है, जैसे कि आपकी ही पोएम का एग्जाम्पल लिखा है मैंने यहाँ पे, पोएम सब होती है लेकिन character of a happy life सब पोएम को हम नहीं कह सकते, वो उसका अपना स्पेशल नेम है। तो जो सबकी स्पेशल, हर चीज़ का होता है बच्चों स्पेशल नेम, पेन का भी होता है। देखो पेन तो प्रॉपर नाउन नहीं है, पेन है कॉमन नाउन, लेकिन अगर हम इसे कह दें इसे कह दें आप रिनोल्ड पेन, एक उसकी कंपनी का नाम हमने रख दिया तो रिनोल्ड जो होगा वो उसका प्रॉपर नाउन होगा। लेकिन अगर हम पेन की बात करें तो वो कॉमन नाउन है, क्योंकि पेन तो हम सभी पेन को कह सकते हैं। आगे चलते हैं, कॉमन नाउन क्या होते हैं बच्चों, उसके बारे में तो मैंने थोड़ा आपको इंट्रोड्यूस कर ही दिया ऊपर कि एक जैसे दिखने वाले जो हम सबको कह सकते हैं वे क्या होते हैं, प्रॉपर नाउन। कि भाई ये जो है आ, ये ये ऐसे बनी है, इसमें से पढ़ते हैं तो ये भी किताब है, और ये ऐसे बनी है ये भी किताब है, इससे भी पढ़ाई का ही काम होता है तो ये भी किताब है। तो एक जैसी दिखने वाली जो एक जैसा फंक्शन भी करती है, मतलब काम भी जिनसे एक जैसा ही होता है या एक जैसी ही वे दिखती है, जिनके काम भी मिलते जुलते हुए होते हैं और जो क्या एक जैसी जिनकी आकृति स्ट्रक्चर भी होता है, उसको हम कॉमन नाउन कहते हैं। जैसे कि आप <clears throat> गर्ल हर लड़की को कह सकते हैं, मैंने ऊपर बताया राधा हम हर किसी को नहीं कह सकते, जो सबको कह सकते हैं वे सब नाम हमने, वे सब वर्ड हमने किसके अंदर रख लिए, वे हमने कॉमन नाउन के अंदर रख लिए, क्योंकि नाउन वर्ड ही तो होते हैं बच्चों। और ए, कौन से वर्ड होते हैं जो नाम को दर्शाते हैं, और नामों को भी पांच हिस्सों में बांट ले, जो सबके विशेष नाम है वे अलग हो गए, जो एक जैसे दिखने वाले सबको बोल सकते हैं वे अलग हो गए। सिटी हर शहर को बोल सकते हैं, मेरठ सबको नहीं बोल सकते, तो सिटी कॉमन नाउन और मेरठ प्रॉपर नाउन। पहले आप प्रॉपर और कॉमन को ही क्लियर कर लीजिए, है ना, कि प्रॉपर क्या होते हैं, जो सबका अपना एक विशेष नाम होता है, दूसरों से अलग दिखाने के लिए होता है, और कॉमन क्या होता है, जो सबका एक जैसा एक नाम होता है, उसको हम बोलते हैं कॉमन नाउन। ठीक है, जब सबके जो एक जैसे काम करते हैं जो लोग, है ना, जैसे मजदूर है तो सारे मजदूर को मजदूर कहेंगे हम, जैसे टीचर है सब टीचर्स को टीचर्स कहेंगे हम, सब पियोन्स को पियोन कहेंगे हम, जो एक जैसे काम करते हैं या जो देखने में जिनकी बॉडी स्ट्रक्चर भी एक जैसी होती है उनको भी हम क्या कहते हैं, कॉमन नाउन कहते हैं। जैसे भाई लड़कियों की जो सबकी बॉडी स्ट्रक्चर जैसी होगी उनको हम सबको क्या कहेंगे, हम उनको लड़की कहेंगे, और लड़कों की स्ट्रक्चर से हम उनको क्या कहेंगे, लड़का कहेंगे। ऐसे ही जो है भाई मछली की स्ट्रक्चर से हम सारी मछलियों को क्या, मछलियों को क्या कहेंगे, मछली कहेंगे। और अगर हम यहाँ पर बात करें पेड़ की तो पेड़ सारे हम पेड़ कहेंगे। तो इसी तरह से आकृति के अनुसार, फंक्शन के अनुसार, जो मिलते हैं, जो आप एक दूसरे से मिलते हैं, उनको जो हम एक नाम दे देते हैं सबको कि भाई सबके लिए ये ये नाम, तो वो होता है कॉमन नाउन। और उनमें से भाई जब हम हमको किसी विशेष को बुलाना हो तो वे तो नाम लेने पे सारे भागे हुए आएंगे, तो हमने उनके एक अलग से भी नाम रख दिए, उनको हम बोलते हैं प्रॉपर नाउन। I think अब आपको क्लियर हो गया होगा प्रॉपर और कॉमन नाउन के बीच का डिफरेंस। अब आगे चलते हैं बच्चों कलेक्टिव नाउन पर। तीसरे टाइप के नाम होते हैं ये नाम, यानी कि वर्ड। कौन से वर्ड? जो नाम को दर्शाते हुए तो नाउन होते हैं। हाँ, तो ये कौन से नाम होते हैं बच्चों? ये ऐसे नाम होंगे कि नाम तो एक दिखाई देगा आपको, लेकिन जब आप उसके अंदर जाकर पता करेंगे तो वो एक ग्रुप पाएगा आपको, मतलब समूह पाएगा, एक समूह का नाम होता है। मान लिया बहुत सारे लोग यहाँ पर खड़े कर दिए, यहाँ पर हमने बहुत सारे लोग खड़े कर दिए और उनको कहा कि अब आपका और इनका मैच होगा इन लोगों का, तो ये जो बनी इतने लोगों की, ये क्या बनी? टीम। नाम एक आया टीम, लेकिन बंदे तो इसके अंदर बहुत सारे हैं, तो ये क्या है? ये कलेक्टिव नाउन है। अब मान लिया यहाँ पर बहुत सारे हमने सैनिक बुला लिए हैं लड़ाई करने के लिए और बहुत सारे सैनिक खड़े हुए हैं। अगर हम एक को अलग देखेंगे तो वो सोल्जर है और हर सोल्जर को सोल्जर कह सकते हैं बच्चों, कॉमन नाउन। लेकिन अगर वे सारे सोल्जर इकट्ठे होकर बैठ जाए तो हम ये थोड़ी कहेंगे सोल्जर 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 सोल्जर, हम क्या कहेंगे? सेना, सबको सेना कहेंगे। तो जो सबको मिलाकर बना एक नाम जो दे दिया, जिसको हमने सबको मिलाकर जो एक नाम दिया, वो होता है कलेक्टिव नाउन। अब देखिए एक स्टूडेंट खड़ा है, स्टूडेंट है, हम उसे स्टूडेंट कहेंगे। दो चले गए, दो हो गए कमरे के अंदर। जब उसके अंदर बहुत सारे स्टूडेंट बैठ जाते हैं और टीचर भी आ जाते हैं और वहाँ पर सारी फैसिलिटी पढ़ाई वाली हो जाती है, तो उसे हम क्या बोल देते हैं? उसे हम क्लास बोल देते हैं। और क्लास बोल देते हैं, स्कूल बोल देते हैं, है ना। तो स्कूल भी कलेक्टिव नाउन है, क्लास भी कलेक्टिव नाउन है, क्योंकि उस जगह पर वो नाम तो एक है लेकिन उसके अंदर तो बंदे तो बहुत सारे, इंसान तो बहुत सारे हैं, इसलिए हम उसको कलेक्टिव नाउन बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये जो चाबी है ये अलग-अलग हमने रख दी है, एक चाबी ये है, एक चाबी ये है, ये दो चाबी है। अब हमने इनके बीच में एक छल्ला पिरो दिया और दोनों को एक जगह कर दिया। अब हमने इसे बोला गुच्छा। जब ये अलग-अलग थी, इंडिविजुअल, जब ये इंडिविजुअल थी, जब ये डिवाइड थी, तब हमने इनको नाम दिया चाबी। लेकिन जब ये एक जगह इकट्ठी हो गई तो हमने इनको नाम दे दिया क्या? छल्ला या गुच्छा, ठीक है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पर बहुत सारे कलहंस जा रहे हैं। आ, पहले एक आया तो हमने कहा एक कलहंस, दूसरा कलहंस। जब पीछे से बहुत सारे आने लगे, अरे कलहंस का झुंड का झुंड आ रहा है कलहंस का, तो उस कलहंस के झुंड को जो नाम दिया हमने गैगल दिया। गैगल, गूज का जो ग्रुप होता है बच्चों से हम गैगल बोलते हैं। तो जब कलहंस के झुंड को जो नाम दिया हमने उसको हमने गैगल बोला। और ये गैगल ही क्या है? ये एक कलेक्टिव नाउन है, क्योंकि इसका मतलब ये है कि बहुत सारे कलहंस।
और हर्ड क्या होता है बच्चों? ये होता है जानवरों का झुंड। गाय भैंस का जो झुंड होता है उनको हम बोलते हैं, मतलब जंगली झुंड होता है एक तरह का। और जो पालतू झुंड होता है वो कैटल होता है, ध्यान रखेंगे इस बात को भी। जो कैटल होते हैं पालतू होते हैं, जो हर्ड होता है वो पालतू नहीं होता, वो जंगली होता है। इस बात का ध्यान रखेंगे, ये डिफरेंस होता है। झुंड दोनों ही जानवरों के होते हैं, लेकिन पालतू जानवर को बोलते हैं हम कैटल, और जो जंगली जानवर होते हैं उनको बोलते हैं हम हर्ड। आगे देखेंगे क्राउड। क्राउड क्या होती है बच्चों? क्राउड मीन्स होता है भीड़। भीड़ कब बनेगी? जब ज़्यादा लोग इकट्ठे होंगे। समझ आ रहा है आपको कि भाई नाम तो एक, लेकिन उसके अंदर इंसान और वस्तुएं बहुत सारी होती है। अब देखिए, मैं जब क्राउड का जिक्र आया है तो क्राउड भीड़ होता है, और भीड़ के लिए तीन वर्ड मैं यहाँ पर आपको लिखूंगी, होते तो और भी है लेकिन तीन फिलहाल मैं आपको दूंगी जो आपकी यूज में आते भी, आप इन वर्ड को ज़्यादातर देखते भी हैं। देखिए क्राउड क्या होता है? ठहरी हुई भीड़ होती है। मान लीजिए एक सपेरा आया, वो अपना खेल दिखाने लगा और लोग यहाँ पर इकट्ठे हो गए एक जगह, यहाँ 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 चारों तरफ से उसे घेर के खड़े हो गए। लेकिन ये थोड़ी ना कि लोग डांस कर रहे हैं, कूद रहे हैं सपेरे को देख के, वे खड़े होकर उसका खेल आराम से देख रहे हैं, या फिर भागते भागते देखते हैं, नहीं करते ऐसा। उसके बाद जो मोब होता है बच्चों, मोब, मोब जो होती है ये भी एक तरह की भीड़ होती है, लेकिन ये क्या होती है? भड़की हुई भीड़ होती है। जब कोई भीड़ दंगा करने लगे, मतलब जब उत्पात मना मचाने लगे, जब उन्मादी हो जाए भीड़, जब दंगे करने लगे, तोड़फोड़ मचाने लगे, आग लगाने लगे, किसी को नुकसान पहुंचाने लगे, उसको हम बोलते हैं मोब, भड़की हुई भीड़ को। और बच्चों रश होता है जब भीड़ हो बहुत सारी और एक दूसरे को धक्का मुक्का देके भाग दौड़ कर रही हो, धक्का पेल हो रही है, एक दूसरे को धकेल रहे हो, भाग रहे हो, उसे हम बोलते हैं रश। ठीक है, जैसे कि बाजार में रहता है। तो ये अंतर होता है तीनों भीड़ में। ये तीनों ही लेकिन क्या होते हैं, तीनों ही होते हैं कलेक्टिव नाउन। उसके बाद यहाँ पर एक एग्जाम्पल मैंने लिखा है टीम। टीम को मैंने आपको बता ही दिया, बहुत सारे खिलाड़ी मिलेंगे तो एक टीम बनेगी और नाम एक दिया जाएगा। तो ये होते हैं कलेक्टिव नाउन। जब इंसान और वस्तुएं तो बहुत सारी हो लेकिन उनका नाम केवल हमने एक रख दिया हो। कब रखा हो? जब वे सारे एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं, जब ग्रुप में आ जाते हैं तो उनको हम एक नाम दे देते हैं, उसे ही हम कलेक्टिव नाउन कहते हैं। तो नाम ही नाउन होते हैं और वे नाम मैंने तीन तरह के नाम आपको दुनिया के दिखा दिए हैं कि ये तीन तरह के नाम होते हैं। एक तो जो हम सबको कह सकते हैं, एक कभी कंफ्यूजन ना हो तो सबको एक अलग-अलग नाम भी दे दिया, वो प्रॉपर नाउन। और जब सब एक जगह मिल जाते हैं और उनको एक नाम दे दिया जाता है तो उसे हम बोलते हैं कलेक्टिव नाउन। देखिए आप थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए अब आप कंफ्यूज हो सकते हैं कलेक्टिव और कॉमन के बीच में कि मैंने कहा जब सब एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं तो नाम दे दिया जाता है कलेक्टिव नाउन। ऐसे ही एक जैसे दिखने वाले जो होते हैं वे होते हैं कॉमन नाउन। ये थोड़ी ना कि भाई एक जैसी दिख रही है तो ये सब मैंने मिलाई दी है, होंगी वे दूर दूर लेकिन दिखेंगी एक जैसी तो ये कॉमन नाउन है। लेकिन जब सब मिल जाते हैं, एक टीम वर्क करने लगते हैं, मिल के काम करने लगते हैं, मिल के पढ़ने लगते हैं, मिल के कोई काम करने लगते हैं, एक जगह साथ साथ चलते हैं। ये थोड़ी कि सारी लड़कियाँ एक साथ साथ पीछे पीछे हो लेंगे एक दूसरे के, भाई लड़की है हम सारी एक दिशा में ही जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। लेकिन कलेक्टिव नाउन में ऐसा होता है, सब एक साथ साथ चलते हैं। ये डिफरेंस कॉमन और कलेक्टिव के बीच में होता है। तो तीनों नाउन मुझे लगता है आपको अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। आगे बढ़ते बच्चों, अगला नाउन है मटेरियल नाउन। देखिए बच्चों, मटेरियल नाउन को हिंदी में बोलते हैं पदार्थवाचक संज्ञा। मैं ऊपर की संज्ञाओं के भी नाम आपको बता दूं। प्रॉपर नाउन होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, ये जातिवाचक संज्ञा होता है और ये होता है बच्चों समूहवाचक संज्ञा। अब हम पढ़ रहे हैं पदार्थवाचक संज्ञा यानी मटेरियल नाउन। ये क्या होते हैं बच्चों मटेरियल नाउन? मटेरियल नाउन एक तो सबसे पहले आप ध्यान रख लीजिए, बहुत अच्छे से समझेंगे इसे। एक तो होते हैं खाने वाले सामान, ठीक है, खाने के जितने सामान होंगे वे सब आपके मटेरियल नाउन होंगे, ध्यान रखेंगे इस बात को। खाने के सामान क्या होंगे? मटेरियल नाउन होंगे। अच्छे से समझ आ गया, खाने के सामान मटेरियल नाउन। दूसरी बात, खाने और पीने के सामान मटेरियल नाउन, साथ में पीने के भी सामान मटेरियल नाउन, खाने और पीने के सामान मटेरियल नाउन। तीसरी बात, ऐसे धातुओं के या खनिजों के नाम जिनसे हम बहुत सारी धातु और बहुत सारे खनिज भी बना, बहुत सारे अन्य सामान बना सकते हैं, ठीक है, बहुत सारी अन्य धातु बना सकते हैं या बहुत सारे अन्य वस्तुएं बना सकते हैं, वे भी क्या है, मटेरियल नाउन है। अब देखिए, जैसे कि मैंने कहा खाने पीने के सामान सारे मटेरियल नाउन हो ही गए, लेकिन ये जो है गोल्ड, गोल्ड तो कोई खाने वाला सामान नहीं है, लेकिन गोल्ड एक ऐसी धातु है जिससे आप इतने सारे ऑर्नामेंट्स बना सकते हैं, ज्वेलरी बना सकते हैं, जैसे इयरिंग्स, ब्रेसलेट, नेकलेस, बैंगल्स, आप बहुत सारी चीज़ें गोल्ड से बना सकते हैं। एक ऐसा पदार्थ, ऐसी धातु है ये जिससे हम बहुत सारे अन्य धातुएं बना सकते हैं, अन्य सामान बना सकते हैं। तो ये क्या है, ये एक मटेरियल नाउन है जो मैंने आपको बिल्कुल क्लियर किया है कि खाने पीने की चीज़ तो मटेरियल नाउन होंगी, साथ में ऐसे खनिज या ऐसे धातु या ऐसे कोई भी पदार्थ जिनसे हम अन्य चीज़ बना सके वो भी मटेरियल नाउन में ही काउंट किया जाता है। अब आप मान लीजिए आयरन, आयरन क्या है बच्चों, लोहा है। लेकिन आप अपनी डेली यूज के लिए, अपनी डेली लाइफ में देखते हैं कि आयरन से कितने कितने कितनी चीज़ें बनती है, बहुत सारी चीज़ें बनती है। I think हर चीज़ में आयरन यूज होता है। आपके मकान बनते हैं उसमें भी आयरन्स के जो है वे डाले जाते हैं, जिनको आप सरिये बोलते हैं, ऐसी चीज़ें डाली जाती है। तो स्कूल में जो फर्नीचर हमारा बनता है उसमें भी आयरन का यूज होता है उसको सपोर्ट देने के लिए। तो बहुत सारी चीज़ें सारी जगह पर आयरन का यूज होता है। ऐसे ही आप बोल सकते हैं कॉपर। कॉपर क्या होता है बच्चों? तांबा होता है। तांबे से भी बहुत सारी चीज़ें बनती है, है ना। तो ये क्या होती है, सारी धातुएं जिनसे हम अन्य सामान बना सके वे क्या होते हैं, वे मटेरियल नाउन होते हैं। आगे आ जाएंगे एब्स्ट्रैक्ट नाउन। देखिए बच्चों, बहुत आसान पहचान है एब्स्ट्रैक्ट नाउन की। आपने ये सारे नाउन देखे हैं, proper noun, common noun, collective noun और एक मटेरियल नाउन। आप सबको देख सकते हैं, उनका रंग भी बता सकते हैं, उनका रूप भी बता सकते हैं। रंग रूप आपसे पूछने लगे कि बताओ राधा कैसी है भाई, राधा का रंग कैसा, आप तुरंत बता देंगे। काली है तो काली, गोरी है तो गोरी, कैसा रंग है उसका, स्ट्रक्चर कैसा है उसका, मोटी है वो बता देंगे, पतली है वो बता देंगे। ऐसे ही आप कॉमन नाउन में भी बता सकते हैं गर्ल्स के बारे में कि कैसी है कैसी नहीं है, सेम बात जो ऊपर मैंने कही है। ऐसे ही आप इन ग्रुप के बारे में बता सकते हैं, भाई ग्रुप कैसा है, भाई ग्रुप तो बहुत इंटेलिजेंट है, ग्रुप तो भाई बिल्कुल बुद्धू है, ग्रुप बहुत बड़ा है, ग्रुप बहुत छोटा है, हम इनके बारे में बता सकते हैं। ग्रुप दिखता कैसा है, ग्रुप दिखता तो बहुत अच्छा है भाई, ग्रुप में जो है सब अच्छी पर्सनैलिटी के हैं, तो हम इनके बारे में देखकर कुछ इनके बारे में हम इनका थोड़ा इनको डिस्क्राइब कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। मटेरियल नाउन को भी आप देख छू सकते हैं, उनके रूप रंग आकृति का भी वर्णन कर सकते हैं। लेकिन एक अकेले एब्स्ट्रैक्ट नाउन ऐसे हैं जिनको न तो आप कभी देख सकते हैं, न छू सकते हैं, ना उनके रूप रंग का वर्णन <coughs> कर सकते हैं। इनका आप वर्णन नहीं कर सकते हैं, केवल इनको हम फील करते हैं, महसूस करते हैं, ये हमारी भावनाएं होती है एक तरह की। देखिए जैसे आप एयर है, एयर को आप महसूस करते हैं, आपसे कोई पूछने लगे बताना एयर का कलर कैसा है, आप नहीं बता पाएंगे। अच्छा ये बताओ वो दिखती कैसी है, नहीं बता पाएंगे। तो ये क्या है, ये एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ऐसे नाम सोचिए जिनका आप बिल्कुल वर्णन नहीं कर सकते, उनको डिस्क्राइब नहीं कर सकते, डिस्क्रिप्शन नहीं दे सकते उन दे सकते उनका, तो वे एब्स्ट्रैक्ट नाउन होते हैं। जैसे मैंने कहा कि भाई बचपन, तो कोई कहने लगे जरा रंग बताना बचपन का, केवल हम उसे फील करते हैं। बचपन का कोई रंग नहीं होता है बच्चों, बचपन ना काला होता है, ना गोरा होता है, ना मोटा होता है, ना पतला होता है, ना उसका आकार छोटा होता है, ना बड़ा होता है, ना उसकी पर्सनैलिटी होती है कुछ। तो बचपन क्या है, एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। ऐसे अगर हम कहने लगे किसी की ओनेस्टी, ओनेस्ट को मत काउंट करना, ओनेस्ट ईमानदार हो जाता है, वो एक एडजेक्टिव हो जाता है जो आप आगे पढ़ेंगे। ओनेस्टी को जानिए फिलहाल आप, ओनेस्टी ईमानदारी, ईमानदारी क्या है? एक ऐसी हमारी भावना है, भावना का नाम है कि भाई मेरे अंदर ईमानदारी है, मेरी ईमानदारी है। तो ऐसा नाम है हमारी एक भावना का जिसको हम केवल महसूस कर सकते हैं। ओनेस्टी का हम कोई कहने लगे कि भाई इसके बारे में थोड़ा व्याख्यान करो, इसका रंग कैसा है, कहाँ रहती है, कैसी इसकी बॉडी स्ट्रक्चर है, कितना इसका कद है, कितनी सारी चीज़ें बताओ, तो हम इसको ऐसे डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं, इसके बारे में हम डिस्क्रिप्शन नहीं दे सकते। तो ये क्या है? ये एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है, the more ethereal theoretical concept use abstract noun to refer them. देखिए क्या कह रहे हैं कि अधिक जो ईश्वरीय या अलौकिक या पारलौकिक है ना, और सैद्धांतिक या कह सकते हैं काल्पनिक जो कॉन्सेप्ट होते हैं, जो अवधारणाएं होती है, वे यूज की जाती है एब्स्ट्रैक्ट नाउन को रेफर करने के लिए, उनको इंडिकेट करने के लिए, उनकी तरफ पॉइंट करने के लिए कि ये चीज़ें ही क्या करती है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन को दर्शाती है। मतलब जो ईश्वरीय होती है, जो काल्पनिक होती है, जिनके बारे में हम रूप रंग आदि की, ईश्वर का ही कौन रूप रंग बता सकता है बच्चों, कोई नहीं बता सकता। एयर ईश्वरीय तो चीज़ है, है ना। और ऐसे ही कुछ ऐसी चीज़ जो काल्पनिक होती है, जिनका हम कल्पना से ही नाम वगैरह रख देते हैं, भाई ये हमारी कल्पना की खोज होती है। हमने ओनेस्टी और ये जो बचपना, बुढ़ापा, ये जो नाम बनाए काल्पनिक होते हैं, जो हमारे दिमाग की उपज होती है, जो दिखती नहीं है, केवल हमारे मन से, जो हम मानसिक उससे बनाते हैं, उनको हम बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अब देखिए इसमें क्या क्या इन्होंने आइडियाज, जो विचार होते हैं हमारे, जो हमारी क्वालिटी होती है, जो क्वालिटीज होती है, जो कंडीशंस होती है। देखिए इसे थोड़ा ठीक कर लेंगे, यहाँ पे मैंने लिव कर दिया, आप इसको लाइक कर दीजिए, लाइक समान, ठीक है, सही कर लेंगे इसे बच्चों, मिस्टेक हो गई यहाँ पे। लाइक ऐसी कंडीशन जैसे कि क्या क्या कि हमारे विचार और क्वालिटी जैसे कि, और हमारी कंडीशंस, उसमें किस किस को शामिल किया इन्होंने, प्यार को, नफरत को, शक्ति को। शक्ति का ही थोड़ी ना रूप रंग होता है कि भाई मेरे अंदर बहुत शक्ति है तो उसका कोई रूप उभर के आएगा कि देखो काला हो रहा हूँ मैं तो मेरे अंदर शक्ति है, ऐसा कुछ नहीं है। और समय, समय केवल हम इसको महसूस करते हैं, टाइम, टाइम का कोई भी रंग रूप नहीं होता कि भाई ये मेरा बुरा समय चल रहा है, मेरा अच्छा समय चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। केवल ये क्या है, हमारी फीलिंग है, हमारी कल्पना की उपज है, हम केवल महसूस करते हैं इन चीज़ों को, हमारी कल्पना से सब कुछ होता है, लेकिन ऐसा कुछ भी क्या है कि वो फिजिकली नहीं है, उसको अस्तित्व में नहीं है, उसका रंग रूप आदि नहीं है, इसी को हम बोलते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन।
आगे चलते हैं बच्चों, एग्जाम्पल दे रखे इन्होंने कुछ चीज़ें कि भाई जैसे हवा है, फ्रीडम है, ओनेस्टी है। स्वतंत्रता का ही कौन सा रंग होता है? नहीं होता है। तो आप पहले बस सोच के देख लें कि इस चीज़ का कुछ रूप रंग होता है क्या, या ये जो है हम इसका थोड़ा एक्सप्लेन कर सकते हैं कि कितनी मोटी है, पतली है, तो आप अंदाज़ा लगा लेंगे कि ये कौन सा नाउन है। I think आपको पांचों नाउन समझ में आ गए होंगे। अब चलते हैं बच्चों यूज के आधार पर नाउन कितने प्रकार के होते हैं, इनको आप बहुत जल्दी से समझ लेंगे मुझे लगता है। सबसे पहले देखिए ये होते हैं कंसेप्ट नाउन होते हैं। इनमें कौन से नाउन आते हैं बच्चों? वे नाउन आते हैं जिनको आप देख छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं, वे सारे नाउन जो कौन से है, केवल एक को छोड़कर, कौन से को छोड़कर? एब्स्ट्रैक्ट को छोड़कर चारों के चारों नाउन इसके अंदर आते हैं। I think आप समझ गए होंगे। जैसे इसमें देखिए डॉग, नाम एक ही तो आया, कैन तो कोई नाम नहीं है, आई भी नाम नहीं है, पेट भी नाम नहीं है, योर भी नाम नहीं है, एक नाम आया डॉग। और इस डॉग को हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं, बता भी सकते हैं कितना मोटा है, कितना ऊंचा है, कितना पतला है, सब हम इसके बारे में एक्सप्लेन कर सकते हैं। कैसे खाता है ये, कैसे चलता है ये, हम इसको पूरा एक्सप्लेन कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं इसको। आगे देखिए प्लीज कोई नाम नहीं है, पास भी कोई नाम नहीं है, सोल्ट यानी नमक एक सामान का नाम है, तो ये एक नाउन है। और ये नाउन कैसा है इसको हम देख सकते हैं, छू भी सकते हैं, टेस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी हम स्ट्रक्चर के बारे में बता सकते हैं। तो ये क्या है, ये एक कॉन्सेप्ट नाउन है। और नाउन में देखो कॉन्सेप्ट तो है ये। अब जरा मुझे आप बता सकते हैं कि कौन से चार जो पांच जो नाउन ऊपर गए उनमें से कौन से नाउन में रखा जाएगा? सोल्ट, नमक, बताइए नमक रखा जाएगा बच्चों कॉमन नाउन में। सारे नमक को नमक ही तो बोलते हैं हम, है ना, मट सॉरी मटेरियल नाउन में रखा जाएगा, खाने की चीज़ है ये, नमक खाने की चीज़ है, इसको मटेरियल नाउन में रखेंगे क्योंकि ये एक खाने की चीज़ है। डॉग को रखेंगे हम कॉमन नाउन में क्योंकि सारे डॉग डॉग ही होते हैं, हर कुत्ते को कुत्ता बोल सकते हैं, है ना। तो ये क्या है, ये एक जो है कॉमन नाउन तो है ही, साथ में कॉन्सेप्ट नाउन के अंदर रखा जाएगा। ये भी ध्यान रखेंगे कि इनको रखा कौन से जगह पर जाएगा, कॉन्सेप्ट की जगह, जहाँ पर ये क्या करते हैं, दिखते हैं, छूते हैं, टेस्ट होता है जिनको, वहाँ पर ये आएंगे। एब्स्ट्रैक्ट नाउन के बारे में बच्चों मैंने सिर्फ इतना लिख दिया, a same as in previous की जो हमने पीछे पढ़ा उसी की तरह की, हम इन्हें ना देख सकते हैं ना छू सकते, वही चीज़ जो आपने पीछे पढ़ी है आप इसमें ऐड कर लेंगे, ये ये सब कुछ ही उसके अंदर आपको ऐड करना होगा, इसे लिख लेंगे अपने आप, ठीक है, कि ये वही सारी चीज़ें होती हैं जिनको हम केवल महसूस करते हैं, हमारी कल्पना की उपज होती है, उन्हें हम कहते हैं एब्स्ट्रैक्ट नाउन। आगे चलते हैं बच्चों, तीसरा टाइप जो आता है नाउन का वो होता है कंपाउंड नाउन, जिसको हिंदी में आप बोल सकते हैं संयुक्त नाउन।
ये देखिए बच्चों, ये कौन से नाउन होते हैं, इसमें एक साथ दो दो वर्ड रहते हैं। जरूरी नहीं कि दोनों वर्ड नाउन ही हो, कुछ भी वर्ड हो सकता है, उनमें से एक तो नाउन होगा, हो सकता है दोनों ही नाउन हो, तीन नाउन हो, लेकिन उनमें कोई अन्य वर्ड भी आ सकता है। ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है कि सारे ही नाउन हो, कुछ अन्य वर्ड भी हो सकते हैं। जो आपने आठ पार्ट ऑफ स्पीच पढ़े उनमें से एक तो नाउन है, जो बाकी सात बचे हैं वे भी इनके साथ आ सकते हैं, लेकिन अकेला नहीं आएगा। ध्यान रखना है, कंपाउंड तभी तो होता है जब संयुक्त हो जाता है, जब किसी से वो जोड़ कर लेता है, किसी से मिल जाता है। जब दो या तीन या चार नाउन एक साथ चलते हैं और एक अलग ही नाम बना लेते हैं, कोई और नाउन के साथ कोई और वर्ड ऐड हो जाता है और वो कुछ अन्य उसका मीनिंग बना देता है, तो उसको हम बोलते हैं कंपाउंड नाउन। जैसे कि देखिए इनमें क्या कह रहे हैं, कभी तो एक, कभी तो क्या होगा बच्चों, कभी तो एक नाउन आ जाएगा और उसके साथ एक और नाउन आ जाएगा, और कभी क्या होगा कि एक नाउन और कोई दूसरा वर्ड या फिर तीसरा कोई वर्ड, तीन वर्ड भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, सब आपस में मिलकर एक अलग नाम बना लेते हैं, एक अलग नाउन बना लेते हैं। कभी-कभी तो सब नाउन ही हो सकते हैं जो मिलकर बनाते हैं एक अलग नाउन, और कभी-कभी क्या होता है नाउन के साथ अन्य पार्ट्स ऑफ स्पीच भी आ सकते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच आपने ऊपर पढ़े हैं बच्चों कि वे कितने होते हैं, वे आठ होते हैं, जो देखिए ये रही आपके सामने, ये सारे आपने पढ़े हैं। तो ज़रूरी नहीं कि भाई ये इसके साथ ये जो नाउन है अगर इसे अपना एक संयुक्त नाउन बनाना है, मतलब एक बड़ा सा नाउन बनाना है बहुत सारे वर्ड जोड़ के, तो ज़रूरी नहीं कि वे सारे नाउन ही होंगे इसके अंदर। वे इनमें से इस नाउन के साथ, ये जो नाउन अभी ऊपर गया है इसके साथ अन्य और भी कोई वर्ड्स हो सकते हैं कि भाई ये दोनों मिलकर चल दे, या फिर इस नाउन के साथ ये मिल जाए, या फिर आप इनमें से किसी को जोड़ ले, किसी को भी जोड़ सकते हैं। आठ के आठ में से सात बचे जो उनमें से किसी को भी नाउन के साथ जोड़ सकते हो, ज़रूरी नहीं कि एक ही जुड़े, ज़्यादा भी जुड़ सकते हैं। ऐसे भी नाउन को हम क्रिएट कर सकते हैं, कंपाउंड नाउन को। ठीक है बच्चों, कंपाउंड नाउन को देखिए इन्होंने कहा है कि कंपाउंड नाउन कभी तो ऐसे लिखा रहेगा दो वर्ड मिलके कि ऐसा लगेगा कि पूरा एक ही है और उसका सेंस भी एक साथ मिलने से अलग ही आ जाता है। ठीक है, और कभी-कभी क्या होगा कि वो ये एक हाइफन की तरह से रखा हुआ होगा, उनके बीच में एक छोटा-छोटा हाइफन रख दिया जाएगा। जो छोटा सा डंडा खींचता है बच्चों इसे हाइफन बोलते हैं, और जो थोड़ा बड़ा खींचता है उसको हम बोलते हैं डैश। और कभी-कभी क्या होता है दोनों वर्ड बिल्कुल अलग थलग रखे रहते हैं, ना तो कोई हाइफन आता है बीच में, ना वे मिल के रखे रहते हैं, बस थोड़ी दूरी पे रखे रहते हैं। लेकिन जब हम उनकी हिंदी निकालते हैं, हिंदी मिल के ही निकलती है, उनकी मीनिंग मिल के ही आता है उनका हिंदी में, तो इसको हम बोलते हैं कंपाउंड नाउन। जैसे आप यहाँ पर देख लीजिए सॉफ्ट बॉल, सॉफ्ट एक एडजेक्टिव था, बॉल एक नाउन था, दोनों ने मिलकर सॉफ्ट बॉल एक अलग नाउन बना दिया। टूथ एक नाउन था, पेस्ट एक नाउन था, दोनों नाउन ने मिलकर क्या बना दिया, टूथपेस्ट बना दिया।
आगे देखिए, सिक्स एक ना, एक क्या था, सिक्स एक एडजेक्टिव था, पैक एक नाउन था, दोनों ने मिलकर सिक्स पैक बना दिया। सन एक नाउन था, इन एक एडजेक्टिव था और लो एक नाउन था। ठीक है, तो इन्होंने मिलकर क्या बना दिया, एक नाउन बना दिया। इसको हम इस ऐसे नाउन को सन इन लॉ, इसका मीनिंग क्या निकला सन इन लॉ का, दामाद। दामाद जो है क्या बन गया, एक क्या बन गया, ये एक बन गया है यहाँ पर कंपाउंड नाउन। नाम तो है दामाद, नाम दिया हमने किसी को, सिक्स पैक नाम दिया हमने, है ना, किसी उसको टूथपेस्ट नाम दिया, सॉफ्टवेयर नाम दिया हमने किसी चीज़ को, तो ये सॉफ्ट बॉल नाम दिया हमने, तो ये सब क्या है, ये कंपाउंड नाउन है, क्योंकि ये एक शब्द से नहीं बने, ये कई शब्द से बने, ये अलग-अलग शब्दों से मिलकर एक नाम बना है। तो ऐसे नाम जो बहुत सारे शब्दों से मिलकर बनते हैं और ऐसा लगता है कि एक ही है मीनिंग से, लेकिन होते हुए कई शब्दों से मिलकर, तो उनको हम बोलते हैं कंपाउंड नाउन। और कंपाउंड नाउन कभी बिल्कुल बिल्कुल सट सट के बैठे रहते हैं, दो शब्द या दो से ज़्यादा शब्द, और कभी-कभी वे दूरी पर बैठे रहते हैं ऐसे, और कभी-कभी दूरी पर होकर उनके बीच में एक हाइफन भी आ जाता है, तो इसको हम बोलते हैं कंपाउंड नाउन। फोर्थ देखिए बच्चों, काउंटेबल नाउन। ये तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि जिन नाउन को हम गिन सके वे होते हैं काउंटेबल, जिनकी आप काउंटिंग कर सके, एक दो ज़्यादा बहुत, तो ऐसे जिनको हम गिन सके, उंगलियों पर गिन सके, जिनका हम जोड़ कर सके कैलकुलेटर में, वे होते हैं काउंटेबल नाउन। जैसे आप यहाँ पर देख लीजिए, लिखा हुआ है countable noun are occur in both single and plural, कि दोनों ही फॉर्म में लिखे जा सकते हैं, सिंगुलर भी लिखे जा सकते हैं काउंटेबल नाउन, और उनको हम प्लूरल भी लिख सकते हैं, है ना। कि ये क्या हो सकते हैं, मॉडिफाई कर किए जा सकते हैं किसी नंबर से, इनसे पहले कोई नंबर या बाद में कोई नंबर भी आ सकते हैं, सिक्स टू सेवन ऐसे नंबर भी इनके बाद या पहले आ सकते हैं। और कभी-कभी ये क्वांटिफाई भी कर सकते हैं किसी चीज़ को, कि भाई ज़्यादा अधिकता दिखा सकते हैं किसी चीज़ की। कभी-कभी इनके साथ डिटरमाइनर्स का भी यूज हो सकता है। जो डिटरमिनर होते हैं, दा होता है, एन होता है, अ होता है, ये भी इनके साथ यूज हो सकते हैं। और जैसे कि एग्जाम्पल इन्होंने दिया है मैनी, मोस्ट, मोर, सेवरल। ध्यान से अगर आप देखें तो मैनी हमेशा गिनने वालों के साथ यूज होता है, मोस्ट भी ज़्यादातर गिनने, मतलब मोस्ट हो तो दोनों के साथ सकता है, लेकिन मोस्ट अगर गिनने वाली वस्तु से पहले आया है बच्चों तो वो क्या है, वो एक काउंटेबल नाउन है, वो डिपेंड करता है इसके बाद आने वाले नाउन के ऊपर, ठीक है। उसके बाद मोर भी जो है, मोर भी किसके लिए होता है, दोनों के लिए होता है, काउंटेबल और अनकाउंटेबल, वो डिपेंड करता है बाद में आने वाले नाउन के लिए। सेवरल हमेशा बच्चों काउंटेबल के लिए आता है, ऐसे नाउन के साथ हम इसको यूज करते हैं काउंटेबल के साथ जो गिना जा सकता है। हम कभी भी इसे अनकाउंटेबल नाउन के साथ सेवरल को यूज नहीं कर सकते हैं बच्चों, जो गिना जा सकता है उसके साथ हम इसको यूज करते हैं। देखिए अब यहाँ पर इन्होंने एग्जाम्पल दिया, there is a bike in the that garage. एक गैरेज है, उसके अंदर क्या है, एक बाइक है, एक बाइक है उस गैरेज के अंदर, पहला एग्जाम्पल। दूसरा उन्होंने कहा 6 बाइक्स, तो इन्होंने कहा था ऊपर कि भाई हम इनको क्या कर सकते हैं, इनके साथ हम नंबर को भी ऐड कर सकते हैं काउंटेबल के साथ, क्योंकि का-, नंबर क्या होते हैं, नंबर काउंटिंग ही तो होती है, तो काउंट करने वाली चीज़ के साथ ही आएंगे जिनको हम काउंट कर सकते हैं। और बाइक तो काउंट करने वाली चीज़ है, गिन सकते हैं हम एक बाइक, दो बाइक, तीन बाइक, और गैरेज भी गिन सकते हैं ना, that garage. आगे देखिए सेवरल बाइक्स, देखिए बाइक तो गिन सकते हैं, तो इससे पहले सेवरल आया, तो इन्होंने कहा कि सेवरल, मोस्ट, मोर, ये एडजेक्टिव होते हैं। वैसे बच्चों ये जो वर्ड होते हैं, आपको जब मैं एडजेक्टिव का चैप्टर पढ़ाऊंगी तब आपको पता चलेगा, लेकिन ये हमेशा उ-, इनको हम डिटरमाइनर्स भी बोलते हैं। डिटरमाइनर्स जो होता है बच्चों वो एडजेक्टिव का ही पार्ट होता है, ये भी मैं आपको बता दूं। और डिटरमाइनर में दा आता है, एन आता है, ए आता है, दिस आता है, दैट आता है, दीज आता है, दोज आता है, सच आता है, मैनी आता है। मतलब ऐसे वर्ड जो किसी नाउन के अर्थ को फिक्स कर दे, उसकी सीमा को बांध दे, ऐसे वर्ड होते हैं डिटरमाइनर, जो एडजेक्टिव का ही पार्ट होते हैं बच्चों। और ये जो एडजेक्टिव होते हैं, डिटरमाइनर्स आप इनको बोल सकते हैं, जो होते हैं ये ऐसे होते हैं, इनमें से दो तो ऐसे होंगे जो दोनों के साथ प्रयोग हो सकते हैं, और ये जो दो है ये हमेशा किसके साथ आएंगे, ये हमेशा ऐसे नाउन के साथ आएंगे, ऐसे नामों के साथ आएंगे जिनको हम काउंट कर सकते हैं, जैसे कि बाइक को आप काउंट कर सकते हैं। आगे देखिए बच्चों, अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है, ये ऐसे नाउन होंगे जिनको आप काउंट नहीं कर सकते, केवल उनको आप अनुमान लगा सकते हैं उनकी काउंटिंग के बारे में, या फिर क्या कर सकते हैं, उनकी जो मापतोल आप कर सकते हैं, उनकी हम केवल मापतोल कर सकते हैं। देखिए, some nouns are not countable, you will see them referred to as uncountable, non countable और मास नाउन। देखिए क्या कहते हैं कि भाई ऐसे नाउन होते हैं जिनकी काउंटिंग को हम नहीं कर सकते, उनको हम या तो अनकाउंटेबल नाउन कहते हैं, नॉन काउंटेबल कहते हैं, मास नाउन कहते हैं। मतलब जो एक ग्रुप बहुत व्यापक होता है, जिसका बहुत अति, अ, असीम वो होता है जिसका, जैसे आप यहाँ पर आप एग्जाम्पल से देख लेंगे कि भाई इनको हम गिनना जो है संभव नहीं होता है, ये बहुत बड़ा होता है, बहुत व्यापक इसका अर्थ होता है, बहुत व्यापक होता है ये नाउन। तो जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया, वो गैरेज वाला ही दोबारा से आ गया, उसमें क्या था, पहले बाइक था, है ना, बाइक को काउंट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप ध्यान देंगे The garage, जो गैरेज था, गैरेज है फुल ऑफ क्लटर। यहाँ पर क्लटर पर ध्यान दीजिए, गैरेज को तो वो तो आपको पता ही है काउंटेबल नाउन है, लेकिन क्लटर कौन सा नाउन है बच्चों? क्लटर को मैं हिंदी में बता दूं, इसको बोलते हैं हलचल या हल्ला या शोरगुल। क्या आप इसे काउंट कर सकते हैं शोरगुल को कि एक शोरगुल है, दो शोरगुल है, दो हल्ले है? ऐसा नहीं हो सकता। ये क्या होते हैं? अनकाउंटेबल होते हैं। केवल हम शोर से अनुमान तो लगा सकते हैं कि भाई शायद पांच आदमी हो, ऐसी आवाज़ आ रही है। तो ऐसे नाउन जिनको हम गिन नहीं सकते उनका अनुमान लगा सकते हैं, माप तोल कर सकते हैं। जैसे कि भाई यहाँ पर दे रखा है कि लिक्विड्स है, पाउडर्स है, है ना। इन आइटम का केवल आप क्या कर सकते हैं, इनकी जो मास होती है उसके बारे में आप केवल, जो मेश होती है इनके बारे में आप केवल क्या कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। जैसे भाई मिल्क है, राइस है, वुड है, सैंड है, बालू यानी रेत है ना, वाटर है, आटा है, या और भी बहुत सारे जो एब्स्ट्रैक्ट एग्जाम्पल है। देखिए बच्चों, एब्स्ट्रैक्ट नाउन भी अनकाउंटेबल होते हैं, ध्यान रखेंगे, जिनको हम काउंट नहीं कर सकते। जैसे कि एयर है, फ्रीडम है और इंटेलिजेंस है, ये सब नाउन क्या है, ये अनकाउंटेबल है, इनको हम गिन नहीं सकते हैं। ध्यान रखेंगे एब्स्ट्रैक्ट नाउन और जो ऐसी चीज़ें हैं जिनका गिनना, मतलब जो आप कह सकते हैं जो हमारे मटेरियल नाउन के जो खाद्य पदार्थ है या ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम केवल माप तोल कर सकते हैं, वे सब किस में जाते हैं, वे अनकाउंटेबल नाउन के अंदर जाते हैं। लिक्विड सारे पाउडर उसके अंदर जाते हैं जिनकी मात्रा बहुत बड़े व्यापक उसमें रहती है, उनको हम अनकाउंटेबल नाउन में रखते हैं। उनकी गिनती करना असंभव होता है। जैसे कि भाई आकाश में तारों को गिनती की बात करने लगे, नहीं हो सकती, असंभव है, बहुत असीमित है वे तारे। जो चीज़ असीमित होती है उनको हम अनकाउंटेबल नाउन में रखते हैं। और कुछ ऐसी चीज़ों को हम अनकाउंटेबल नाउन में रखते हैं जिनकी केवल माप तोल ही संभव है, और कुछ ऐसी चीज़ों को जिनका हम केवल अनुभव एहसास कर सकते हैं कि इतना हो सकता है, उनको हम अनकाउंटेबल नाउन में रखते हैं। I hope आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। अब चलते हैं छठे और लास्ट नाउन की तरफ, जो क्या होता है बच्चों, पॉजेसिव होता है किसी नाउन का, मतलब किसी भी नाउन का अधिकार दिखाता है, पोजेशन दिखाता है इस कि उसका अधिकार है उस चीज़ पर, अधिकार को दिखाता है, यानी कि उसके स्वामित्व को दिखा देता है। वो कैसे दिखाया जाता है, एक अपोस्ट्रोफी लगता है और एक एस लगता है, जिसकी हिंदी का की के हो जाता है बच्चों, वो होता है पॉजेसिव नाउन। जैसे देखिए क्या लिखा हुआ है, it demonstrate, ये इशारा करता है ओनरशिप, मालिकाना उसकी तरफ या अधिकार की तरफ, ओवर समथिंग की एल्स, किसी भी चीज़ के ऊपर, किसी नाउन का किसी नाउन के ऊपर या किसी अन्य चीज़ के ऊपर या किसी अन्य वर्ड के ऊपर, किसी भी मान लीजिए आप उस पर उसका अधिकार दिखा देता है ये नाउन, है ना।
The best way to spot them is to look for an apostrophe. मतलब एक अपोस्ट्रोफी जो होता है उससे इनकी पहचान हो जाती है, लेकिन ये कुछ हद तक बच्चों सही भी नहीं है। केवल अपोस्ट्रोफी इसकी पहचान नहीं कराता है, कभी-कभी ऑफ भी करा देता है। जब मैं आपको नाउन के पजेसिव पढ़ाऊंगी तभी बातें आपको सिखाऊंगी। आगे देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए इन्होंने नाउन के पजेसिव के। केवल अभी हमें आपको काकी के कैसे यूज करते हैं नाउन के साथ उसका एहसास कराना है, जो हम अपोस्ट्रोफी एस से इसको इंडिकेट करते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं कि केवल अपोस्ट्रोफी एस ही किसी नाउन के अधिकार को दिखाए, क्योंकि ऑफ भी दिखा सकता है। देखिए अब Ireland's landscape is truly breathtaking, कि भाई जो आयरलैंड की हम लैंडस्केप देखें, प्राकृतिक चित्रण देखें, वो सच में क्या है, सांस रोक देने वाला है। मतलब इतना अच्छा है कि हर कोई उसे देखता रह जाए। दूसरा क्या है, द पपीज फेवरेट टॉय, जो पपी है, जो हमारा छोटा कुत्ता का, कुत्ते का बच्चा है, उसका जो फेवरेट टॉय है वो क्या है, वो है उसका स्क्वैकी न्यूज़पेपर। एक स्क्वैकी न्यूज़पेपर अगर हम उसे दे दें तो वो उसको बहुत ज़्यादा पसंद करता है। I think आपको सब समझ आया होगा जो मैंने पढ़ाया है। अगर ना समझ आया हो तो आप मुझे बताएंगे। Thank you, take care.